हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर थर्टीन करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और विषय है विज्ञान। ये worksheet 13 नवंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, मृदा में पोषकों की पुनःपूर्ति। देखिए क्या लिखा गया है आज की वर्कशीट में। राधिका जब अपने निकट के फसल के खेत में भ्रमण कर रही थी तब उसने देखा किसान खेतों में खाद फैला रहे हैं। उसने बगीचे में माली को भी ऐसा करते हुए देखा जहां वे लॉन और गमलों में खाद का उपयोग कर रहे थे। वह सोच में पड़ गई कि ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो देखो बेटा क्या कह रही है कि राधिका जब अपने नज़दीक फसल खेत में घूम रही थी तब उसने देखा कि किसान खाद लगा रहे थे। तो फर्स्ट है ये खाद क्या होता है? तो बेटा देखो, अब प्लांट्स मिट्टी जो पौधे हैं वो मिट्टी में लगे हुए हैं, खेतों में लगे हुए हैं, तो वो लगातार मिट्टी से क्या कर रहे हैं, पोषक तत्वों को ले रहे हैं। तो धीरे धीरे मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। जब लगातार लेते रहेंगे तो क्या होगा, धीरे धीरे मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी हो जाएगी। तो इस कमी को पूरा करने के लिए किसान खाद को मिट्टी में डाल देता है जिससे कि पोषक तत्व बने रहें। अब खाद होता क्या है? देखो खाद दो तरह से है, एक होता है उर्वरक, एक होता है खाद। तो खाद क्या है? खाद जैविक पदार्थ होते हैं जो पौधे अवशेष पशुओं के गोबर से प्राप्त होता है तथा पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। तो खाद क्या होता है पता? खाद एक जैविक पदार्थ होते हैं, मतलब कार्बनिक पदार्थ हैं ये। और ये क्या करते हैं, जैविक पदार्थ है, जीवों से मिलते हैं और पौधों के अवशेष जैसे कि पौधों का टूटा हुआ भाग, कोई टहनी या कोई भी पौधों का टूटा हुआ भाग है, पशुओं के गोबर से प्राप्त होता है और ये पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। अब हम बात करते हैं उर्वरक। उर्वरक एक रासायनिक पदार्थ है। ये क्या है? एक रासायनिक है, ये जैविक पदार्थ है, ये रासायनिक पदार्थ है जो पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। जो क्या करते हैं, पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम, इन सबको मिलाकर केमिकल इनको फैक्ट्रियों में इनको फैक्ट्रियों में बनाया जाता है। ये प्रकृति में बनते हैं, इनको क्या बनाया जाता है, फैक्ट्रियों में बनाया जाता है। इन सबको मिलाकर पौधों को दे दिया जाता है जिससे कि पौधों को पोषक तत्व प्रदान हो। आइए आगे देखते हैं क्या लिखा है बेटा। पादप अपनी वृद्धि और अच्छे स्वास्थ्य के विकास के लिए मृदा से खनिज पोषक तत्वों को अवशोषित करते हैं, अतः मृदा में इनकी लगातार कमी होती जाती है। अब सोचो कि आपके पास में कुछ स्टोर करके रखा है, उसको धीरे धीरे खा रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, तो धीरे धीरे वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो ऐसे ही मिट्टी में जितने भी पोषक तत्व हैं वो धीरे धीरे अगर लगातार यूज़ करने से क्या हो जाते हैं, खत्म होने लगते हैं, कम होने लगते हैं। तो उर्वरक एवं खाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम जैसे पोषक तत्व होते हैं। मृदा को इन पोषक तत्वों से समृद्ध करने के लिए भूमि में उर्वरक तथा खाद मिलाने की आवश्यकता होती है। इसीलिए हम भूमि में या मिट्टी में जहाँ पे भी प्लांट्स लगा रहे हैं वहाँ पे हम ये उर्वरक या खाद हम लगा मिलाते हैं, जिससे कि क्या हो, प्लांट को पूरे पोषक तत्व मिल सके।
पौधों को सभी पाद, पौधों को सभी पादप पोषकों में से नाइट्रोजन की आवश्यकता सबसे ज़्यादा होती है। सबसे ज़्यादा क्या चाहिए होता है बेटा? नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा प्लांट की ग्रोथ के लिए ज़रूरी है। यद्यपि वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस प्रचुर मात्रा में है, लेकिन पौधे इनका सीधा उपयोग नहीं कर सकते हैं। ऐसे तो देखो हमें पता है कि हमारे एटमॉस्फेयर में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन गैस, एन2 गैस सबसे ज़्यादा है ना, लेकिन प्लांट सीधा, प्लांट हो चाहे हम हो, सीधा उस नाइट्रोजन गैस को उपयोग में नहीं कर सकते। जैसे हम ऑक्सीजन लेते हैं ना, ऑक्सीजन तो हम सीधा एनवायरनमेंट से ले लेते हैं, लेकिन वैसे नाइट्रोजन को हम सीधा नहीं ले सकते हैं। तो देखिए क्या लिखा है, पौधों को पौधों को सभी सभी पादपों को पोषक में नाइट्रोजन की अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है। यद्यपि वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, लेकिन पादप इनका उपयोग सीधे नहीं कर सकते हैं। ठीक है, आगे देखिए क्या लिखा है, पादप नाइट्रोजन को विलेय रूप में अवशोषित कर सकते हैं। नाइट्रोजन को कैसे अवशोषित कर सकते हैं? विलेय रूप में। अगर वो घुली हुई है ना, उसी नाइट्रोजन को उपयोग कर सकते हैं, मतलब उसको अवशोषित कर सकते हैं, उसको हम गैस के रूप में नाइट्रोजन को नहीं ले सकते हैं। अब देखो इसके लिए कौन क्या करता है, राइजोबियम। राइजोबियम नामक जीवाणु चना, मटर, मूंग अन्य फलीदार पौधों की जड़ों में रहते हैं। वायुमंडलीय नाइट्रोजन ले सकते हैं और इसे विलेय रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। अब देखो कोई तो हो ना जो उस जो वायुमंडल की नाइट्रोजन है उसको परिवर्तित कर सके, उसको चेंज कर सके। तो राइजोबियम एक बैक्टीरिया होता है, राइजोबियम एक जीवाणु है जो क्या करता है, चना, मटर, मूंग और जितनी भी फलीदार सब्जियां होती है ना, फली वाली सब्जियां होती है, चना, मटर, मूंग, राजमा, ये सब जो सब्जियां हैं इनकी जड़ों में रहता है, जैसे कि इनकी जड़ों में रहता है। और ये क्या करता है, एटमॉस्फेयर की जितनी भी एन टू है, एन टू गैस है ना, उसको क्या करता है, विलय रूप में परिवर्तित कर देता है। उसको किस में परिवर्तित कर दिया, विलय रूप में, मतलब कि उसको एक घोल के रूप में परिवर्तित, आप ऐसे समझो कि विलय रूप में परिवर्तित कर दिया, एक लिक्विड फॉर्म में, या विलय के लिए हम यही समझेंगे भी कि उसको क्या कर देता है, एक इस फॉर्म में परिवर्तित कर देता है जिससे कि क्या हो, प्लांट उसको एब्जॉर्ब कर सके, प्लांट उसे ले ले, उसमें चेंजेस कर देता है बहुत सारे, उसको ऑक्साइड्स बना देता है, उसको बहुत मतलब चेंज कर देता है, हम वो उसमें नहीं जाएंगे अभी। तो इतना ध्यान रखो कि नाइट्रोजन को चेंज कर देता है जिससे प्लांट उसको अब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो इतना समझ में, इसीलिए बेटा आप लोगों को दालें खानी बहुत ज़्यादा, जितनी भी दालें हैं, चना, मटर, मूंग, जितनी भी दालें हैं, इनमें बहुत ज़्यादा क्या होता है, नाइट्रोजन होता है, प्रोटीन होता है, जो हमारे लिए बहुत हेल्दी होता है, इसीलिए हमें भी दालें खानी चाहिए। ठीक है स्टूडेंट, तो ये वाला बैक्टीरिया का नाम आप बहुत अच्छे से याद कर लो, कौन सा बैक्टीरिया है, राइजोबियम। दस बार बोलो इसको, राइजोबियम। ठीक है, आगे देखते हैं क्या है। अधिकतर दालें फलीदार पादपों से प्राप्त होती है। जितनी भी दालें होती है वो कहाँ से मिलती है हमें, फलीदार पादपों से। राइजोबियम अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकता। अब, अब राइजोबियम के पास दिक्कत क्या है, वो अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकता। फलीदार पौधे बैक्टीरिया को भोजन और आश्रय प्रदान करते हैं, यह सहजीवी संबंध कहलाता है। तो यहाँ पे समझो क्या कहा जा रहा है कि देखो अब हुआ क्या, ये यहाँ पे रहा प्लांट की जड़ों में रहा यहाँ पे, और यहाँ से इसने एन टू को ले लिया और यहाँ से इसने प्लांट को दे दिया। प्लांट को क्या दिया इसने, पोषक तत्व दे दिया। ठीक है, अब बदले में प्लांट क्या देता है इसको, क्योंकि बैक्टीरिया अपना खाना नहीं बना पाता है खुद, तो क्या करता है जो ये जीवाणु है, पौधा, जो पौधा है, ये प्लांट है, ये क्या करता है, इसको भोजन भी देता है और आश्रय भी, रहने का जगह भी देता है और क्या देता है, भोजन भी देता है। बदले में ये इसे क्या देता है, नाइट्रोजन देता है, जिससे कि क्या होता है, प्लांट को नाइट्रोजन मिलती है। ठीक है, तो इस तरह इन दोनों को ही फायदा होता है, राइजोबियम को भी फायदा होता है, फलीदार पौधों को भी फायदा होता है, दोनों मिलकर एक साथ रहते हैं। तो ऐसे संबंध को हम सहजीवी संबंध कहते हैं। सहजीवी संबंध देखिए, दो जीवों का मध्य संबंध जिसमें दोनों जीवन आवास और पोषण के लिए परस्पर लाभान्वित होते हैं, उसे हम सहजीवी संबंध कहते हैं। दो जीवों का मध्य संबंध जिसमें दो जीव आपस में पोषण और आवास और पोषण के लिए परस्पर लाभान्वित होते हैं, लाभान्वित दोनों को लाभ होता है, उसे हम सहजीवी संबंध कहते हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं बेटा क्या दिया गया वर्कशीट में। अब हम क्वेश्चन आंसर देखते हैं। खाद और उर्वरक, सॉरी उर्वरक और खाद के बीच में एक अंतर लिखिए। तो हम देख चुके हैं बेटा यहाँ पे बहुत अच्छे से अंतर दिया गया है, ये पूरा आप यहाँ पे लिख देंगे। पहले यहाँ पे उर्वरक लिख दीजिएगा, ठीक है, और यहाँ पे आप खाद लिख दीजिएगा। इस तरह से आप फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपका ये हो जाएगा। उर्वरक रासायनिक पदार्थ है जो पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं, मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम। खाद जैविक पदार्थ है जो पौधों के अवशेष व पशुओं के गोबर से प्राप्त होता है तथा पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर टू, पादप के लिए आवश्यक तीन मुख्य पोषक तत्व कौन से हैं? तो यहाँ पे देखो नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम तीन मुख्य पोषक तत्व हैं। हालांकि बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, लेकिन पादपों के लिए तीन मुख्य पोषक तत्व कौन से हैं? नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर तीन, सहजीवी संबंध से आप क्या समझते हैं? तो बेटा क्या समझते हैं आप सहजीवी संबंध से? दो जीवों के मध्य संबंध जिसमें दोनों जीव आपस आवास और पोषण के लिए परस्पर लाभान्वित होते हैं, तो उसे हम सहजीवी संबंध कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट, उसे क्या कहा जाता है? सहजीवी संबंध। समझा चुकी हूँ अभी आपको। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर फोर, पादपों को उर्वरक एवं खाद की आवश्यकता क्यों होती है? क्यों होती है? देखो बेटा यहाँ पे लिखा गया है, ये देखो ये रहा यहाँ पे, देखो यहाँ पे एक सेकेंड, ये रहा देखो, देखो उर्वरक एवं खाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम जैसे पोषक पदार्थ, पोषक तत्व होते हैं। मृदा को इन पोषक तत्वों को सम, से समृद्ध करने के लिए, मतलब मृदा में इन पोषक तत्वों की जब कमी हो जाती है तो वैसे तो आप यहाँ से भी लिख सकते हैं, लेकिन वो लेंथी हो जाएगा, इसलिए पोषक तत्वों को समृद्ध करने के लिए भूमि में उर्वरक व खाद मिलाने की आवश्यकता होती है। मृदा में धीरे धीरे पोषक तत्व कम होने लगते हैं, तो इन इन पोषक तत्वों की कमी को पूरा करने के लिए हमें खाद मिलाना होता है। तो ये है आंसर नंबर फोर। देखिए उर्वरक खाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम जैसे पोषक तत्व होते हैं। मृदा को इन पोषक तत्वों से समृद्ध करने के लिए भूमि में उर्वरक और खाद मिलाने की आवश्यकता होती है। तो ये है आंसर नंबर फोर। तो बेटा आज की आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपनी टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.